हेलो दोस्तों, pardesi flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ अहम अपडेट है। iata की जो मीटिंग हुई है बोस्टन अमेरिका में, उसमें क्या कुछ कहा गया है बॉर्डर ओपन करने को लेकर, फ्लाइट्स को लेकर। इसके अलावा दोस्तों सऊदी अरब को लेकर भी कुछ अपडेट है। सऊदी अरब ने कुछ और लोगों को डायरेक्ट एंट्री की परमिशन दे दी है। साथ में दोस्तों कोवैक्सीन को लेकर भी अपडेट है। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप pardesi flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो प्लीज लाइक जरूर करें। तो iata ने एक बार फिर अपनी मीटिंग में इस बात पर जोर दिया है कि अभी जिन देशों ने पाबंदी लगाई हुई है, बॉर्डर को क्लोज किया हुआ है, फ्लाइटों को बंद किया हुआ है, तो बॉर्डर को अब ओपन किया जाए और फ्लाइटों को चालू किया जाए। इसके अलावा iata ने इस बात पर भी जोर दिया है कि जो लोग फुली वैक्सीनेटेड हैं, यानी जिन्होंने वैक्सीन लगवा रखी है, उन्हें बिना रोक टोक के ट्रेवल करने की इजाज़त दी जाए। पीसीआर टेस्ट से, इसके अलावा Quarantine से, इन सब चीज़ों से उन्हें दूर रखा जाए। यानी जो वैक्सीनेटेड लोग हैं उन्हें बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के ट्रेवल करने की परमिशन दी जाए, ये iata ने कहा है। इसके अलावा iata ने कहा है कि जो अभी पीसीआर टेस्ट का खर्चा है या और जो रैपिड पीसीआर टेस्ट का खर्चा है, इसको या तो कम किया जाए या तो फिर इस खर्चे को सरकार वहन करे, यानी पब्लिक से ये पैसा न लिया जाए पीसीआर टेस्ट का, रैपिड पीसीआर टेस्ट का, और जो कुछ चीज़ें होती हैं कोविड नाइन्टीन के दरमियान यात्रा को लेकर, तो इन सब पैसों का या तो खर्चा जो आ रहा है उसको कम किया जाए, जो चार्ज है उसके वो कम किया जाए, ये या तो फिर ये सारे चार्ज सरकार अपने तौर पर वहन करे, ये कहा गया iata की तरफ से। iata ने इस बात पर भी जोर दिया है कि अब वक्त आ चुका है कि ट्रेवल रिस्ट्रिक्शन को, तमाम तर पाबंदियों को, प्रतिबंधों को समाप्त किया जाए, क्योंकि बहुत लंबा अरसा हो चुका है। तमाम जो ट्रेवल इंडस्ट्री है, इसके अलावा एयरलाइंस इंडस्ट्री है, उनका काफ़ी घाटा हुआ है और साथ में ही पाबंदियों की वजह से लोग ट्रेवल नहीं कर पा रहे हैं, या तो जो लोग भी ट्रेवल कर रहे हैं उनके जहन में बहुत ज़्यादा संशय है, वो नियमों को नहीं समझ पा रहे हैं। जो तमाम तर नियम बने हुए हैं ट्रेवल को लेकर, उसको लेकर भी वो लोग परेशान रहते हैं। जो ट्रेवल करते हैं, जो यात्री हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। इसलिए नियमों को फ्लेक्सिबल बनाया जाए, उसको लचीला बनाया जाए, उसको आसान बनाया जाए, जिससे लोग बड़ी संख्या में ट्रेवल कर सकें और इंडस्ट्री वापस अपने रास्ते पर आ सके। तो ये iata की तरफ से कहा गया है। बोस्टन अमेरिका में ये मीटिंग हुई थी iata की 3 अक्टूबर से 5 अक्टूबर के दरमियान। तो बहरहाल दोस्तों ये iata की तरफ से अपडेट है जिसमें कहा गया है कि फुली वैक्सीनेटेड वालों को पीसीआर टेस्ट, Quarantine, इन सब चीज़ों से दूर रखा जाए और जो दिन जिन देशों ने अभी तक बॉर्डर को बंद किए हुए हैं वो बॉर्डर को ओपन करें जल्द से जल्द। अगली अपडेट दोस्तों सऊदी अरब की तरफ से है। तो सऊदी हुकूमत ने यात्रा प्रतिबंधों में कुछ और ढील दी है और जिन 10 देशों पर अभी तक पाबंदी लगाई हुई है, जिसमें इंडिया और पाकिस्तान भी शामिल है, तो यहाँ से कुछ और लोगों को डायरेक्ट ट्रेवल करने की इजाज़त दे दी गई है, उन्हें भी परमिशन दे दी गई है, उनको भी एंट्री करने की अब परमिशन होगी। ये लोग स्कूल्स, कॉलेज, इसके अलावा यूनिवर्सिटी के टीचर्स हैं, फैकल्टी के मेंबर हैं और वहाँ जो स्कॉलरशिप पे जो छात्र पढ़ाई करते हैं उनको अब डायरेक्ट एंट्री करने की परमिशन होगी। वो लोग इंडिया से डायरेक्ट जा सकते हैं सऊदी अरब के लिए।
और एक चीज उनके लिए सहूलियत दी गई है कि अगर उन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज लगवा रखी है सऊदी अरब से ही तो उन्हें Quarantine नहीं होना पड़ेगा पाँच दिन जो इंस्टीट्यूशनल Quarantine हो, होता है सऊदी अरब में। इसके अलावा अगर उन्होंने वैक्सीन की एक डोज भी लगवा रखी है तब भी उनका इंस्टीट्यूशनल Quarantine नहीं होगा सऊदी अरब में। अगर उन्होंने वैक्सीन की कोई डोज नहीं लगवा रखी है तब उन्हें पाँच दिन सऊदी अरब में इंस्टीट्यूशनल Quarantine होना पड़ेगा। तो ये सऊदी अरब की तरफ से अपडेट है दोस्तों कि कुछ और लोगों को डायरेक्ट एंट्री करने की परमिशन दे दी गई है सऊदी हुकूमत की तरफ से। हालांकि अभी भी बड़ी संख्या में लोग इंतजार कर रहे हैं कि उन लोगों को कब ट्रेवल करने की परमिशन मिलेगी जो आम तबके के लोग हैं, जो आम लोग हैं जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज इंडिया में लगवा रखी है, उनको कब ट्रेवल करने की परमिशन मिलेगी। तो बहरहाल इस पर अभी तक सऊदी हुकूमत ने कुछ नहीं कहा, लेकिन जिस तरीके से पाबंदियों को धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप हटाया जा रहा है, उससे उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में जल्द ही सारे लोगों को ट्रेवल करने की परमिशन मिल सकती है। अगली अपडेट दोस्तों कोवैक्सीन को लेकर है। तो कोवैक्सीन को लेकर WHO की कल बैठक हुई थी पांच अक्टूबर को, जिसमें फैसला लिया गया है कि एक और बैठक की जाएगी अगले हफ्ते में WHO की और एक्सपर्ट्स ग्रुप की, जिसमें इस बात पर फैसला लिया जाएगा कि कोवैक्सीन को अप्रूव किया जाए या ना किया जाए, यानी कोवैक्सीन को मंजूरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये फैसला अगले हफ्ते में हो जाएगा WHO की तरफ से। तो जो लोग कोवैक्सीन लगवा चुके हैं वो लोग अभी थोड़ा और इंतजार करें, क्योंकि अगले हफ्ते में कोवैक्सीन पर फैसला आने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि WHO ने कहा है कि अगले हफ्ते में एक और बैठक करने जा रहा है कोवैक्सीन की अप्रूवल को लेकर। कोवैक्सीन भारत बायोटेक बनाती है, जिसने अप्रूवल के लिए WHO में अर्जी दी हुई है, जिस पर फैसला अगले हफ्ते में आने की पूरी संभावना है। बहरहाल दोस्तों इस पर आगे कोई अपडेट आएगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप pardesi flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।